हेलो दोस्त मैं उज्वल और उज्वल बिहार का नमक यूटूब चैनल पे आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि किसी भी जमीन का अगर रसीद नहीं है तो उस जमीन का हम सर्वे कैसे करवाएंगे मान के चली आपका कोई जमीन है उसका एक बार भी रसीद नहीं कटा है तो क्या हम उसका सर्वे करवाँ पाएंगे या नहीं करवाँ पाएंगे मतलब किसी जमीन का अगर रसीद नहीं है तो उस जमीन का सर्वे होगा या नहीं होगा या कैसे उसका हम सर्वे कड़ाएंगे इन सारे मुद्धे पर आज की इस वीडियो में हम चर्चा कड़ेंगे वीडियो को आप अच्छे से देखिए हम अपने इस वीडियो में स्टेप बाए स्टेप आपको तरीका बताएंगे आपको लीगल प्रोसेस बताएंगे इसके माध्यम से आप जो जमीन है जिसका एक बार भी रसीद नहीं कटा है अगर संभव हो तो उसका आप सर्वे करवा सकते हैं तो वीडियो में बने रहिए वीडियो गर आपको अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजेगा कमेंट कीजेगा और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजेगा ताकि जमीन से जुरा हुआ जो नॉलेजवल वीडियो हम अपने इस यूट्यूब चैनल के माध्याम से लाते रहते हैं उसका नोटिफिकेश किसी भी भूमी का अगर रसीद नहीं है तो उसको सर्वे उसका नहीं किया जाएगा मतलब सर्वे करवाने के लिए किसी भी भूमी का रसीद अनिवार है मान की चलिए, आपका कोई जमीन है, आपके पास क्यावाला है, आपका पुर्ववच 50 साल पहले खर दे थे, या आप ही खर दे थे, लेकिन किसी कारण बस से उसका रसीद नहीं कटवा पाया, मतलब उस जमीन का दाखिल खारीज नहीं हो पाया, तो उस जमीन का सर्वे होगा या नहीं होगा किसी भी जमीन अगर जब तक उसका दाखिल खारीज नहीं हो तो आपका जमीन नहीं होगा मान की चलिए आपको जमीन खड़ दे उसके आपके पास उसका क्या वाला है लेकिन अगर आप उसका दाखिल खारीज नहीं करवाएं हैं एक बार भी उसका लगान नि पर हम जमीन का सर्वे करवाते हैं सर्वे करवाने के लिए सबसे पहले आपको जमीन पर आपका कब्जा होना चाहिए दूसरा है कि जमीन का रसीद होना चाहिए वैसे तो अपडेटेड रसीद मंगता है लेकिन अगर आपको अपडेटेड रसीद नहीं भी है फिर भी आप उ हो दावा करें वो सिद्ध कर दे ूइस पेपर से आपका मली अना हथ मिला है तब जा कि आपका gewesen का सर्वे होगा तो ऐसे केस में अगर आपके बस के वाला है मतलब आप को रसीद नहीं मिला है तो इसे जमीन का आप सर्वे नहीं करवा सकते हैं ऐसे जमीन का सर्वे करवाने के लिए सबसे पहले आपको दाखिल खारीच करवाना होगा आप दाखिल खारीच करवाने के बाद जब एक बार भी उसका लगान निर्धारन हो जाएगा तब ही आप उस जमीन का सरवे करवा सकते हैं ऐसा भी case हो सकता है कि आपके घर में मान के चलिए क्यवाला हो लेकिन वो जमीन आपका किसी को फिर से पुरवज बेशती होंगे या फिर आप ही किसी जमीन को खर दे और आपके घर में क्यवाला है लेकिन फिर कुछ दिनों में आप उस जमीन को बेह दिये ऐसे में तो केवाल आपका घर में है लेकिन वो जमीन का मालिकाना हक तो आपके पास नहीं है ना तो जब तक आपको अपडेटेड रसीद नहीं होगा आपके पास तो उस जमीन का अफसर बे नहीं करवा सकते हैं हमें समझ हो गया है कि आप वीडियो में अच्छे से समझ गये होंगे अगर नहीं भी समझे होंगे तो आप हमें कॉल करके या हमारे चैनल पर जो डिस्क्रिप्शन में मेरा नमर दिया हुआ है उसके मादयम से में मैसेज करके क्या आपका समझ्या है उसको छुटकर आप दिला सकते हैं तो वीडियो कर आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजागा कमेंट कीजागा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के भी सेर कीजिएगा ऐसे ही नोलेज़ेबल वीडियो के लि लाइके और हमारे चैनल को दोस्तों के भी फिरी कमांड कीजिएए आपका